हेलो एवरीवन, सुमन की ओर से प्यार भरा नमस्कार। तो आज मैं आ, कुछ इम्पोर्टेंट बातें शेयर करना चाहती हूँ अपना फ्रेंड्स के साथ। फ्रेंड, क्योंकि अभी अभी मैं ऐसा एक हादसा, ऐसा एक एक्सीडेंट देख के आई हूँ जो कि मैं सोची आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो ऐसा सिचुएशन था कि मैं उसका फ़ोटो ले नहीं पाई हूँ, लेकिन आप लोग से शेयर करने से शायद आप सोच सकते हैं कितना खतरनाक तरीका का ये मतलब एक्सीडेंट एक हुआ है। तो एक नौजवान लड़का, मतलब कि सोच लीजिए उसका उम्र 20 साल होगा, चाहे उन्नीस साल, वो पढ़ाई कर रहा है इंजीनियरिंग का, और उसने अपना प्रोजेक्ट बनाते हुए आ, कुछ काम आ गया था तो अपना फ्रेंड के घर गया। उसके बाद आके और आ, जब फ्रेंड के घर से बैक किया अपना रूम में आने के लिए, तो उसी दौरान रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो गया और वो उसका सिर एकदम टुकड़ा टुकड़ा हो गया और नाक भी पूरा फेस बर्बाद हो गया। तो आप लोग सोच रहे होंगे फ्रेंड्स मैं क्यों ये बात बता रही हूँ, ये बात के क्या इम्पोर्टेंस है, क्या खासियत है। तो खासियत ये है फ्रेंड्स कि Helmet Helmet नहीं लगाने के वजह से उसका इतना बुरी तरीका का एक्सीडेंट हुआ था। तो मैं कहूँगी फ्रेंड्स, हमारे सरकार ये कंपलसरी लागू किए हैं Helmet लगाना, तो क्यों हम लोग भूल जाते हैं। हम लोग तो कभी भी मोबाइल का कवर लगाना या तो अपना फैशन के लिए अपना कोई परफ्यूम या तो अपना लिपस्टिक या तो जो कि क्रीम, ये सब तो नहीं भूलते हैं। ये सब तो थर्ड चीज़ है, मतलब जो कि जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, जो कि अपना सेफ्टी के लिए है, होता है, अपना बचाव के लिए होता है, वो चीज़ हम लोग क्यों भूल जाते हैं फ्रेंड्स। और वो चीज़ के लिए, अपना सेफ्टी के लिए सरकार हम लोगों को इतला करते हैं, सरकार उसको मतलब लागू करते हैं कि उस Helmet को लगाना चाहिए या तो ये नियम मानना चाहिए, वो रूल मानना चाहिए। ये सब हम लोग को खुद से खुद का बचाव के लिए नियम माननी चाहिए। इतना एक्सीडेंट होए जा रहा है, इतना बुरी तरीक़ा से आदमी अपने आप को अपने अपनों को खो दे रहा है, लेकिन फिर भी हम लोग जो हैं आदमी कैसा है कि अपना सेफ्टी के लिए आ, कुछ करना भूल जाते हैं। और इसलिए मैं कहूँगी कि जो कि Helmet है वो सभी को लगाना चाहिए, बहुत ही इम्पोर्टेंट है Helmet. हम लोग अक्सर भूल जाते हैं, अक्सर सोचते हैं पास में ही तो जाना है। एक्चुअली हालांकि जो लड़का का एक्सीडेंट हुआ था वो ज़्यादा दूर जाने का उसका नहीं था, पास में ही जाना था, इसीलिए सोचा पास में ही तो जाना है, बस Helmet नहीं लगाता हूँ चला जाता हूँ। लेकिन पास में ही जाना है, अगर आज वो Helmet लगाया होता तो उस तरीक़ा से, उस बुरी तरीक़ा से उसका हादसा नहीं होता और मतलब अच्छा हो जाता। इतना अच्छा पढ़ने वाला लड़का, 98% पाने वाला अच्छा लड़का, उसका ऐसा हादसा कोई भी कोई भी बच्चा माँ का, बच्चा का अगर ऐसा हो जाए तो सभी को दुख होगा। एक माँ जो होती है वो एक बच्चा को पोस पाल के बड़ा करती है बहुत ही कष्ट से और पूरा उम्मीद बन, बना लेती है मेरा बेटा मतलब अच्छा बने, अच्छा सब हो, सब कुछ। लेकिन फिर भी बच्चा जब बड़ा हो जाता है तो कुछ हो जाता है तो सबसे ज़्यादा दुख बच्चों माँ का लगता है। इसीलिए अपना आप को, अपने को खुद सेफ्टी रखिए, Helmet लगाइए और जो भी आ, मतलब अपना बचाव के लिए जो इम्पोर्टेंस होता है वो करिए। और आजकल तो मेरा नज़र में मैं ब, मेरा बच्चा को ट्यूशन लेके जाती हूँ तो कभी कभी रास्ते में इतना छोटे छोटे बच्चे होते हैं जो कि सिगरेट लेते हैं, गुटखा खाते हैं, तो मुझसे तो बर्दाश्त नहीं होता है फ्रेंड्स। मैं तो बोल ही देती हूँ, नाम पूछती हूँ, स्कूल का नाम पूछती हूँ, फिर पूछती हूँ क्या करते हो, क्यों ऐसे करते हो, ऐसे वैसे। एक लड़का तो मुझे बोल दिया मेरा आदत हो गया आंटी, इसीलिए मैं मैं बोलती हूँ आदत हो गया, मम्मी को पता है? तो नहीं मम्मी को पता नहीं। तो मम्मी को तुम धोखा दे रहे हो ना बेटा, ऐसा धोखा मत दो। माँ जो चीज़ है ना बहुत कष्ट से मतलब माँ पाया जाता है। माँ इतना कष्ट करके तुम लोगों को बड़ा करती है अच्छा बनने के लिए, और तुम पीठ पीछे माँ को धोखा दे रहे हो कि नहीं? तो बोलते हैं हाँ आंटी अब से नहीं करूँगा। लेकिन मैं ये भी कहूँगी जो दुकानदार लोग से छोटे छोटे बच्चे खरीद के खाते हैं, ये गंदा चीज़ है, गुटखा हो या सिगरेट हो या कुछ भी, तो वो जो चीज़ें हैं वो दुकानदार लोग को ही नहीं देनी चाहिए। दुकानदार को बैंड लगानी चाहिए, उन लोगों को बिक्री बंद करनी चाहिए, क्योंकि बच्चों को नहीं देनी चाहिए। उन लोग से मिल जाता है आसानी से, पैसा दे देता है, मिल जाता है, वो लोग खा लेता है। तो जब मिलेगा ही नहीं तो बच्चे खाएंगे कहाँ से? मेरा कहना ये है फ्रेंड्स। तो इसीलिए अब हर बच्चों से कहूँगी कि माँ बाप को धोखा मत दीजिए और अपने आप को सेफ्टी रखिए। और वीडियो को लंबा नहीं करूँगी फ्रेंड्स, और फिर मिलती हूँ नया ब्लॉगिंग या नया कुकिंग के साथ। Bye bye.